2024 में लोकसभा का चुनाव होने वाला है। बिहार के 40 सीटों पर लोकसभा का चुनाव होगा और हम आपको हर लोकसभा की बारे में बता रहे हैं, हर लोकसभा में कौन लड़ाई में है इसके बारे में आपको बता रहे हैं। और आज हम आपको आरा लोकसभा क्षेत्र के बारे में बताएंगे, जहां पर Pawan Singh कह रहे हैं कि हम चुनाव लड़ने वाले हैं। आरा लोकसभा क्षेत्र और Pawan Singh का गृह जिला भी आप कह सकते हैं कि भाई उनका वहां पर गृह जिला है आरा, और आरा से वो कह रहे हैं कि हम चुनाव भी लड़ेंगे। एक ऐसा लोकसभा क्षेत्र जहां पर सभी जातियों का दबदबा रहा, जहां पर सभी जाति के लोग जो है वो सांसद रहे, ज्यादा से ज्यादा जातियों के लोग वहां पर सांसद बने, लेकिन राजपूतों का दबदबा रहा है वहां पर। राजपूत समाज के लोग ज्यादा संख्या में वहां सांसद बने और अभी भी जो सांसद है वो राजपूत ही हैं। वहां के सांसद आरके सिंह जो कि भाजपा से आते हैं और वो राजपूत समाज से आते हैं। और सबसे बड़ी बात कि आज उसी आरा लोकसभा क्षेत्र के बारे में बात करेंगे जिसका नाम आजकल सुर्खियों में है, क्योंकि Pawan Singh वहां से चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो भी भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर। और अब आप सोच रहे होंगे कि आरके सिंह वहां से जब सांसद हैं ही, तब वहां से Pawan Singh को भाजपा टिकट क्यों देगा, वो हम आपको बताएंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको आरा लोकसभा क्षेत्र पे थोड़ा बहुत नजर आपकी ले चलते हैं, या फिर आपको लेकर चलते हैं कि चलिए आरा लोकसभा क्षेत्र के बारे में आपको बताते हैं। पहले इतिहास के बारे में जान लेते हैं, ज्यादा पुराना इतिहास आपको नहीं बताएंगे, थोड़ा सा पुराना बताएंगे। उन्नीस सौ इक्यानवे में लेकर चलते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में राम लखन सिंह यादव वहां से जनता दल पार्टी से चुनकर सांसद बनते हैं और उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में चंद्रदेव प्रसाद वर्मा जनता दल से ही वो सांसद बनते हैं, क्योंकि राम लखन सिंह यादव को टिकट नहीं दिया जाता है तो चंद्रदेव प्रसाद वर्मा वहां से चुनकर जाते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे में जो उपचुनाव होता है, केंद्र की सरकार गिर जाती है, उसके बाद उपचुनाव होता है उन्नीस सौ अंठानवे में, तो एचपी सिंह जो है वो समता पार्टी से वहां से चुनकर आते हैं। ये सब पुरानी पार्टियां हैं, इनके नाम बदल चुके हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इनके नाम क्या है, तो सबके नाम अब बदल चुके हैं। अब आपको फिर से बताते हैं, अब उन्नीस सौ निन्यानवे की बात कर लेते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ अंठानवे में तो उपचुनाव हुआ था। उन्नीस सौ निन्यानवे में चुनाव हुआ तो राम प्रसाद सिंह जो है वो आरजेडी से वहां पर चुनाव लड़ते हैं और जीत कर भी आते हैं। और उसके बाद फिर कांति सिंह आरजेडी से हैं, दो हज़ार चार में वहां से जीतकर सांसद बनते हैं। दो हज़ार नौ में मीना सिंह जेडीयू वहां पर लीड करता है और मीना सिंह वहां से सांसद बनती हैं। और फिर 2014 में परिवर्तन होता है और उसके बाद आरके सिंह बीजेपी के उम्मीदवार रहते हैं, वो जीत कर जाते हैं। और 2019 में भी आरके सिंह अभी वर्तमान में वहां से सांसद हैं और आरके सिंह की ये तस्वीर, अभी केंद्र में मंत्री भी हैं और आरके सिंह अभी सांसद हैं। और अब हम आपको बताएंगे कि आरके सिंह की लड़ाई 2014 और 2019 में किस-किस से हुई थी और कितने वोटों से आरके सिंह जीते थे और सामने वाला कितना कम वोट लाया था, आपको ये बताएंगे। 2014 की बात कर लेते हैं। 2014 में आरके सिंह को तीन लाख इक्यानवे हजार चौहत्तर वोट मिला था 2014 में, और उनके सामने थे आपको श्री भगवान सिंह कुशवाहा आरजेडी के, आरजेडी के उम्मीदवार थे उनके विरोधी, और उनको वोट मिला था दो लाख पचपन हजार दो सौ चार वोट। समझिए कि एक तरफ आरके सिंह को भाजपा के उम्मीदवार रहते हैं, उनको वोट मिलता है तीन लाख इक्यानवे हजार चौहत्तर वोट, और राजद के उम्मीदवार श्री भगवान सिंह कुशवाहा को मिलता है दो लाख पचपन हजार दो सौ चार वोट। लगभग एक लाख पैंतीस हजार आठ सौ सत्तर वोटों से राजद के जो उम्मीदवार है वो भाजपा के उम्मीदवार से चुनाव हार जाते हैं। और उसके बाद फिर 2019 में मोदी लहर चलता है और मोदी लहर में फिर आरके सिंह को टिकट दिया जाता है और इस बार एनडीए वर्सेस महागठबंधन, यानी कि एनडीए में जेडीयू, भाजपा और एलजेपी सभी दल जो है वो शामिल रहते हैं, और दूसरी तरफ महागठबंधन में यूपीए में राजद, कांग्रेस और सीपीआईएमएल, सीपीआईएम मतलब भाकपा माले सब लोग शामिल रहते हैं। वहां से सीपीआईएमएल के राजू यादव उम्मीदवार होते हैं। राजू यादव की ये तस्वीर जो कि 2019 में वहां से सीपीआईएमएल के उम्मीदवार रहते हैं और आरके सिन्हा को टक्कर देते हैं, लेकिन उस तरह का टक्कर नहीं दे पाते हैं जिस तरह का टक्कर आरके सिंह, सिंह को लगता है कि हमें राजू यादव देंगे। आरके सिंह को वोट मिलता है वहां से पांच लाख छाछठ हजार चार सौ अस्सी वोट और वहीं राजू यादव को मिलता है चार लाख उन्नीस हजार एक सौ पंचानवे वोट। समझिए कि एक लाख सैंतालीस हजार दो सौ पचासी वोटों से राजू यादव हार जाते हैं। वैसे महागठबंधन की उस समय बुरी तरीके से बिहार में हार हुई थी, क्योंकि हर जगह पर एनडीए का ही प्रत्याशी दिख रहा था, हर जगह एनडीए के ही सांसद दिख रहे थे। एक जगह मात्र कांग्रेस की जीत हुई थी, वो था आपको किशनगंज। किशनगंज में कांग्रेस की जीत हुई थी। किशनगंज सीट बचाकर कांग्रेस ने अपनी इज्जत बचाई थी, अपनी लाज बचाई थी, क्योंकि 40 में से एक सीट यूपीए के खाते में गया था, वो भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन अभी आरा लोकसभा क्षेत्र के बारे में आपको बता रहे हैं। और अब हम आपको बताएंगे कि लड़ाई में कौन-कौन है। लड़ाई में है अभी Pawan Singh. Pawan Singh के वजह से आरा लोकसभा सीट ऐसे भी चर्चा में बना हुआ है, खूब चर्चा हो रहा है आरा के बारे में, खूब सुर्खियां बटोर रहा है आरा लोकसभा। इसके पहले इतना सुर्खियां आरा लोकसभा सीट जो है वो नहीं बटोरता था, लेकिन इस बार बड़ी बटोर रहा है क्योंकि भोजपुरी के सुपरस्टार जो है Pawan Singh कह रहे हैं कि हम वहां से चुनाव लड़ेंगे और भाजपा के तमाम नेताओं को अपना संदेश दे रहे हैं कि भैया हमको टिकट दे दीजिए। मनोज तिवारी सदन में पहुंच गए, निरहुआ सदन में पहुंच गए, रवि किशन सदन में पहुंच गए। तो अब Pawan Singh भी चाहते हैं कि हम भी आरा से चुनाव लड़कर सदन में पहुंच जाएं। और अब सब लोग सोच रहा है कि जब आरके सिंह वहां से सांसद हैं ही तो Pawan Singh को भाजपा टिकट क्यों दे। तो अब Pawan Singh को ये लगता है कि आरके सिंह को अब वहां से हटाकर और हमको उम्मीदवार बना दिया जाए। और उसके बाद जो दूसरा उम्मीदवार है लड़ाई में वो है शिवानंद तिवारी के बेटे और राजद विधायक जो राहुल तिवारी। राहुल तिवारी अभी बता नहीं रहे हैं कि हम चुनाव लड़ेंगे, लेकिन तैयारी में हैं कि हम वहां से चुनाव लड़े। अगर पार्टी हम पर भरोसा जताएगा तो हम वहां से जरूर चुनाव लड़ेंगे। वहीं उसी लोकसभा क्षेत्र में शाहबाद एक विधानसभा आता है और वहीं से ये विधायक है, ये भी तैयारी कर रहे हैं कि हम भी वहां से चुनाव लड़े। और तीसरे उम्मीदवार तो हैं ही राजू यादव, ये भी इस तैयारी में है क्योंकि 2019 में चुनाव लड़े थे, तो ये भी चाहते हैं कि हम भी वहां से चुनाव लड़े। लेकिन सबसे बड़ी बात कि चाहे कोई भी चुनाव लड़े उतना चर्चा नहीं होगा जितना चर्चा Pawan Singh के चुनाव लड़ने पर होगा। Pawan Singh वहां से उम्मीदवार होंगे और जब Pawan Singh उम्मीदवार होंगे तब क्या दृश्य होगा। 2024 में बड़े-बड़े सेलिब्रिटी आरा में आकर चुनाव प्रचार करेंगे, बड़ी-बड़ी अभिनेत्री जो है वो आकर आरा में चुनाव प्रचार करेंगी और Pawan Singh को जिताने के लिए हर संभव प्रयास भी करेंगी। अब देखने वाली बात यह है कि आरके सिंह का क्या भाजपा टिकट काटता है और वो टिकट Pawan Singh को देता है या फिर Pawan Singh को कहेगा कि आज इस बार रहने दीजिए, अब 2029 में आप प्रयास करिएगा, पार्टी आपको टिकट देगा। लेकिन अब कहा यह भी जा रहा है कि भाजपा का जो शीर्ष नेतृत्व है वो आरके सिंह से नाराज चल रहा है, आरके सिंह से भाजपा थोड़ा नाराज चल रहा है। और शीर्ष नेतृत्व की बात करें तो मोदी और शाह, यानी नरेंद्र मोदी और अमित शाह से जिसकी नहीं बनी उसका टिकट कटना ही है। और कहा यह जा रहा है कि आरके सिंह से अभी नरेंद्र मोदी और अमित शाह थोड़े नाराज चल रहे हैं, तो हो सकता है कि इनका टिकट कट जाए और जब इनका टिकट कट जाएगा तो Pawan Singh को टिकट मिलेगा और Pawan Singh वहां से उम्मीदवार होंगे और उस उनकी लड़ाई राजू यादव से होगी या तो फिर शिवानंद तिवारी के बेटे राहुल तिवारी से होगी। देखते हैं क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.